नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Diwali के बाद Delhi से अधिक जहरीली हुई Bihar की हवा। दीपावली स्पेशल एपिसोड में नवादा के सुजीत ने केबीसी में जीते छह लाख चालीस हजार। Bihar शिक्षक भर्ती चरण दो में परीक्षा केंद्रों को लेकर बड़ी जानकारी आई सामने। नियोजित शिक्षकों को वेतन न मिलने पर प्राथमिक शिक्षक संघ ने लिखा पत्र। न्यूजीलैंड से सेमीफाइनल में जीत को लेकर भारतीय क्रिकेटर का खुलासा। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Diwali के बाद Delhi से अधिक जहरीली हुई Bihar की हवा। Diwali के अगले दिन यानी कि आज Bihar की राजधानी Patna समेत कई शहरों में प्रदूषण बढ़ गया है। मालूम हो कि आज सोमवार को Bihar के कई शहर देश की राजधानी Delhi से अधिक प्रदूषित पाए गए। कई ऐसे शहर हैं जिनका AQI 300 के पार पहुंच चुका है। बता दें, केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के आधिकारिक वेबसाइट के अनुसार Bihar में Begusarai की हवा सबसे अधिक प्रदूषित पाई गई है, जहां DRCC Anandpur इलाके का AQI level तीन दर्ज किया गया है। वहीं इसके बाद गया शहर में कलेक्ट्रेट कार्यालय के पास का AQI तीन सौ तिरासी पाया गया, राजगीर का AQI 340, तो वहीं इसके अलावा पूर्णिया का AQI Mariam नगर में 344 दर्ज किया गया है। अगर हम Bihar की राजधानी Patna की बात करें तो यहाँ के राजवंशी नगर इलाके का AQI 377 दर्ज किया गया। वहीं अन्य शहरों की बात करें तो भागलपुर में कचहरी चौक इलाके का AQI 332, तो मोतिहारी का AQI दो सौ उनसठ, समस्तीपुर का AQI दो सौ छिहत्तर, हाजीपुर का AQI 218 और अररिया का AQI 212 दर्ज किया गया है। 15 दिसंबर को बौद्ध धर्मगुरु दलाई लामा आएंगे बोध गया। अंतर्राष्ट्रीय स्थली बोध गया महाबोधि मंदिर में कठिन चीवर दान का कार्यक्रम शुरू हो गया है, जो कि महाबोधि मंदिर के बौद्ध भिक्षु द्वारा आयोजित किया जाता है। ऐसे में अब तक बोध गया में अस्सी हजार श्रद्धालु बोध गया पहुंच चुके हैं। बता दें करीब तिरालीस हजार पुरुष और पैंतीस हजार महिला बौद्ध श्रद्धालुओं का परिभ्रमण बोध गया में हुआ है। लोगों के आगमन को लेकर जिला प्रशासन भी पूरी तरह से तत्पर है। वहीं इन सबके अलावा दिसंबर महीने में बौद्ध धर्म गुरु दलाई लामा का आगमन भी संभावित है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बौद्ध धर्मगुरु दलाई लामा का 15 दिसंबर को आगमन होने वाला है। आगमन के बाद 20 दिसंबर 2023 को बौद्ध धर्मगुरु दलाई लामा के द्वारा महाबोधि संस्कृति केंद्र में इंटरनेशनल संघ फोरम का आयोजन किया जाएगा, जिसका समापन 23 दिसंबर को होगा। दीपावली स्पेशल एपिसोड में नवादा के सुजीत ने केबीसी में जीते छह लाख चालीस हजार। कौन बनेगा करोड़पति के दीपावली स्पेशल एपिसोड में अमिताभ बच्चन के सवालों का जवाब देकर Bihar के नवादा के सुजीत कुमार के द्वारा छह लाख चालीस हजार रुपए जीते गए हैं। बता दें कि इस दौरान सुजीत कुमार के द्वारा कुल ग्यारह प्रश्नों का सही सही जवाब दिया गया। सोनी चैनल पर रात नौ बजे से प्रसारित कार्यक्रम में सुजीत कुमार बड़े ही आकर्षक तरीके से सवालों का जवाब देते नजर आए। उन्होंने कार्यक्रम में चुने जाने के बाद फास्टर फिंगर फर्स्ट में नौ प्रतिभागियों में अकेले जवाब देते हुए हॉट सीट के लिए अपना स्थान पक्का किया।
वहीं उन्होंने अपनी इस उपलब्धि पर प्रभात खबर से की गई बातचीत में यह जानकारी देते हुए बताया कि यह सचमुच एक सपने जैसा है। उन्होंने कहा कि वर्ष 2015 से ही केबीसी के रजिस्ट्रेशन में भाग लेते आ रहे थे, लेकिन इस बार सफलता मिली है। केबीसी की ओर से पहली बार कॉल 4 अक्टूबर को आया, जिसमें हमारा ऑडिशन लिया गया और फिर 23 अक्टूबर को फाइनल कॉल आया और मुंबई बुलाया गया। नियोजित शिक्षकों को वेतन न मिलने पर प्राथमिक शिक्षक संघ ने लिखा पत्र। Bihar के लगभग 18 जिलों में नियोजित शिक्षकों के वेतन का भुगतान सितंबर से अब तक नहीं हुआ है। सभी जिलों के जिला शिक्षा पदाधिकारी कार्यालय से संपर्क करने में यह जानकारी दी जा रही है कि अभी तक राज्य से जीओवी का अलॉटमेंट नहीं आया है, जिसके कारण वेतन भुगतान करना संभव नहीं है। ऐसे में Bihar राज्य प्राथमिक शिक्षक संघ के राज्य अध्यक्ष बृजनंदन शर्मा के द्वारा निदेशक प्राथमिक शिक्षा को वेतन जारी करने के लिए पत्र लिखा है और विधिवत सूचना दी है। उन्होंने कहा है कि हमेशा से समस्या रही है, कभी जीओवी मद का अलॉटमेंट नहीं रहने के कारण भुगतान बाधित होता है तो कभी एसएसए मद का अलॉटमेंट नहीं रहने के कारण वेतन भुगतान बाधित हो जाता है। इसके कारण शिक्षकों को हमेशा परेशानी का सामना करना पड़ता। अरवल पुलिस के द्वारा भारी मात्रा में देशी महुआ शराब बरामद। Bihar में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन शराब तस्करी से जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं। हालांकि इन पर नकेल कसने के लिए उत्पाद विभाग की ओर से जीतोड़ कोशिश की जा रही। बता दें कि ताजा मामला अरवल जिले का है, जहां गुप्त सूचना के आधार पर तत्काल पुलिस अधीक्षक मोहम्मद कासिम के निर्देश पर पुलिस अवर निरीक्षक सह मानिकपुर ओपी अध्यक्ष अनवर अली के नेतृत्व में एक टीम का गठन कर एसएच उनहत्तर पर वाहन जांच अभियान के दौरान एक काले रंग के स्प्लेंडर प्लस मोटरसाइकिल पर से 105 लीटर देशी महुआ शराब बरामद किया गया है और साथ ही एक तस्कर की भी गिरफ्तारी की गई है, जिसकी पहचान कार्तिक डोम के रूप में की गई है। फिलहाल गिरफ्तार व्यक्ति को न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है और आगे की जांच चल रही है। Bihar शिक्षक भर्ती चरण दो में परीक्षा केंद्रों को लेकर बड़ी जानकारी आई सामने। विद्यालय अध्यापक के दूसरे चरण की बहाली के लिए Bihar लोक सेवा आयोग के द्वारा विज्ञापन का प्रकाशन कर दिया गया है। वहीं अब इसको लेकर शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के द्वारा डीएम को पत्र लिख संबंधित तैयारियों को पूरा करने का निर्देश दिया गया है, जिसमें बताया गया है कि परीक्षा की तिथि 7 से 10 दिसंबर तक संभावित है। ऐसे में हर हाल में 15 नवंबर तक परीक्षा केंद्रों का चयन कर उसकी सूची बीपीएससी को उपलब्ध करा दी जाए। लेकिन एक बात का ध्यान रखें कि परीक्षा केंद्रों का चयन करते समय आयोग द्वारा निर्धारित मानदंडों को भी ध्यान में रखा जाए। वहीं परीक्षा केंद्रों को लेकर कॉलेज व विश्वविद्यालय से समन्वय स्थापित किए रहे। मालूम हो कि परीक्षा केंद्रों का चयन करने के दौरान कुछ बातों को ध्यान रखना जरूरी है, जिनमें प्रकाश, पानी, बेंच, डेस्क, शौचालय की समुचित व्यवस्था और चार दीवारी की उपलब्धता शामिल है। दो सौ तिरासी पूजा स्पेशल ट्रेन चलेंगे व जोड़े जाएंगे 5,980 कोच। अगर आप छठ पर घर आने का प्लान बना रहे हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि भारतीय रेलवे की ओर से यात्रियों की बढ़ती भीड़ को देखते हुए दो सौ तिरासी फेस्टिवल स्पेशल ट्रेन के परिचालन का निर्णय लिया गया है। तो वहीं नियमित ट्रेनों में कुल 5,980 कोच जोड़े भी जाएंगे। इस बात की जानकारी उत्तर रेलवे के द्वारा एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर दी गई है, जिसमें बताया गया है कि नई Delhi, जम्मू तवी, अंबाला कैंट आदि स्टेशनों से Bihar की राजधानी Patna, दानापुर, जोगबनी, रक्सौल, सहरसा सहित अन्य स्टेशनों के साथ चंडीगढ़, गोरखपुर, भटिंडा, वाराणसी, जम्मू तवी, बरौनी और फिरोजपुर कैंट Patna के बीच अंठावन नई पूजा स्पेशल ट्रेनों का परिचालन का फैसला लिया गया है। इसके साथ ही प्रेस रिलीज जारी करके ट्रेनों के परिचालन के बारे में सूचना भी दे दी गई है। Patna में करोड़ों की लागत से बनेगी ऑटोमेटेड पार्किंग। बहुत जल्दी Bihar की राजधानी Patna में Patna स्मार्ट सिटी के तहत जी प्लस पाँच automated multi level car parking का निर्माण होने वाला है, जिसमें 100 से अधिक वाहनों को पार्क करने में आसानी होगी। बताया जाता है कि यहाँ 150 चार पहिया वाहनों को पार्क करने की व्यवस्था की जाएगी। मालूम हो कि यह पार्किंग मौर्य लोक कॉम्प्लेक्स और तारामंडल के समीप बुद्ध मार्ग किनारे स्थित मंदिर और मजार के बीच के खाली जगह पर बनाई जाएगी। इसकी कुल लागत अट्ठाईस दशमलव नौ करोड़ है और इसका निर्माण कार्य एजेंसी के द्वारा नौ महीने में पूरा किया जाना है। बता दें कि ऑटोमेटेड पार्किंग का निर्माण कार्य एचपी राज्य गुरुनानक एजेंसी के द्वारा किया जाना है। ऐसे में कार्य को शुरू करने के लिए वर्क ऑर्डर भी जारी किया जा चुका है। मालूम हो कि पार्किंग से संबंधित हर जानकारी ऐप पर उपलब्ध होगी, जिसे एजेंसी के द्वारा ही डेवलप किया जाएगा। पार्किंग में जगह होने पर ऐप के माध्यम से ही बुकिंग भी की जा सकेगी। ऐप पर पार्किंग वर्चुअल बॉक्स की तरह दिखाई देगा। Diwali पर पोती कात्यायनी संग दिखे लालू राबड़ी, तेजस्वी ने शेयर की फोटो। बीते दिन देश भर में Diwali का त्योहार बड़े ही धूमधाम और हर्षोल्लास के साथ मनाया गया। ऐसे में राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के छोटे बेटे और Bihar के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के द्वारा भी अपने परिवार के साथ Diwali का त्योहार मनाया गया। इसकी तस्वीर तेजस्वी यादव के द्वारा अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर शेयर की गई है, जिसमें तेजस्वी यादव, लालू यादव, मां राबड़ी देवी, पत्नी राजश्री और बेटी कात्यायनी नजर आ रही हैं। वहीं उन्होंने इस तस्वीर को पोस्ट कर लिखा है कि सभी के जीवन में सुख, शांति, समृद्धि की मंगल कामना के साथ दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। बता दें कि शेयर किए गए इस तस्वीर में सभी लोग काफी खुश नजर आ रहे हैं। सीएम नीतीश पर जीतन राम मांझी का निशाना। Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री और हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा के संरक्षक जीतन राम मांझी के द्वारा जहानाबाद की घटना को लेकर Bihar के मुख्यमंत्री Nitish kumar पर निशाना साधा गया है। उन्होंने एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर कहा है कि जितनी गालियां देनी हो दे दीजिए, लेकिन बिहारियों पर रहम कीजिए। उन्होंने कहा कि हमारे बेहद नजदीकी एचएएम के राष्ट्रीय सचिव पंपी शर्मा जी के बेटे कुमुद कुमार को जहानाबाद में अपराधियों ने ताबड़तोड़ तीन गोली मार दी है, जिससे उनकी स्थिति नाजुक बनी हुई है। मुख्यमंत्री जी, मुझे जितनी गालियां देनी हो दे दीजिए, पर बिहारियों पर रहम कीजिए। Bihar को महाजंगल राज से मुक्त कीजिए। मांझी को लेकर सीएम नीतीश के एमएलए का विवादित बयान। Bihar के मुख्यमंत्री Nitish kumar के करीबी नेता और जेडीयू पार्टी के विधायक गोपाल मंडल के द्वारा Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी को लेकर विवादास्पद बातें कही गई है। उन्होंने कहा है कि वह Nitish kumar से ज्यादा उम्र के हैं, उनकी खोपड़ी ढीली हो गई है, दिमाग खराब हो गया है, उनका उनका दिमाग काम नहीं करता, वह राजनीतिक क्षेत्र में थे लेकिन अब नहीं है। उन्होंने कहा कि वह उस क्षेत्र में रहने लायक नहीं है, वह सिर्फ इधर उधर दिखावे के लिए उछल कूद करते रहते हैं। जब जीतन राम मांझी मुख्यमंत्री थे तो मैं उनसे मिलने के लिए उनके कार्यालय भी गया था। उन्हें मुख्यमंत्री Nitish kumar ने मुख्यमंत्री बनाया था, यह हर कोई जानता है। इसमें Nitish kumar ने कौन सी गलत बात कह दी है? हमारे नेता कुछ भी गलत नहीं बोले हैं। सीएम के प्रजनन वाले बयान पर सुनील सिंह का बयान। Bihar के मुख्यमंत्री Nitish kumar के द्वारा शीतकालीन सत्र में प्रजनन वाले दिए गए बयान को लेकर आरजेडी एमएलसी सुनील सिंह के द्वारा Nitish kumar पर कटाक्ष किया गया है। उन्होंने एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर अपनी एक तस्वीर पोस्ट शेयर कर लिखा है कि वैसे तो यह फोटो तीन दिन पूर्व मनीला फिलीपींस का है, लेकिन मेरे हाथ में गर्वपूर्वक ग्रेट इंडिया है, परंतु मैं इसे बताना आवश्यक समझता हूँ कि कृपया इसे आप पॉलिटिकल वाला इंडिया मत समझ लीजिएगा। लंदन देखा, पेरिस देखा और देखा जापान, माइकल देखा, एल्विस देखा, सब कुछ देखा मेरी जान, लेकिन सारे जग में कहीं नहीं देखा उनके जैसा दुर्लभ बुड़बक मूर्ख इंसान। हम लोगों को समझ सको तो समझो दिलबर जानी, जितना भी तुम समझोगे तो उतनी होगी हैरानी, फिर भी दिल है हिंदुस्तानी। फिल वक्त आपके अवलोकनार्थ प्रस्तुत कर रहा हूँ। सम्राट चौधरी का मुख्यमंत्री Nitish kumar पर तंज। Bihar विधानमंडल के शीतकालीन सत्र के दौरान Bihar के मुख्यमंत्री Nitish kumar के द्वारा सदन में महिलाओं को लेकर दिए गए बयान पर Bihar बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी के द्वारा Nitish kumar पर तंज कसते हुए कहा गया कि Nitish kumar को अब आराम की सख्त जरूरत है। देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी Bihar के दलितों के साथ साथ सभी समुदाय के लोगों की चिंता करते हैं, लेकिन Bihar के मुख्यमंत्री ने जिस तरह से एक दलित समाज के नेता को पीड़ा देने का काम किया है वह घोर निंदनीय है। जिस तरह से उन्होंने महिलाओं को अपमानित करने का काम किया है वह अत्यंत दुर्भाग्यपूर्ण है। उन्होंने कहा कि अब Nitish kumar बुजुर्ग हो चुके हैं, अब उन्हें आराम करना चाहिए। न्यूजीलैंड से सेमीफाइनल में जीत को लेकर भारतीय क्रिकेटर का खुलासा। बीते दिन विश्व कप 2023 के 45वें मुकाबले में भारतीय टीम के द्वारा नीदरलैंड्स को 160 रनों से मात दे दी गई और इसी के साथ अपने जीत का सिलसिला बरकरार रखा। वहीं अब भारत अपना सेमीफाइनल मुकाबला 15 नवंबर को न्यूजीलैंड से मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में खेलने वाला है। ऐसे में इस मैच में न्यूजीलैंड के खिलाफ जीत हासिल करने को लेकर कुलदीप यादव के द्वारा कहा गया कि वानखेड़े स्टेडियम पर गेंदबाजी करना मुश्किल है, उछाल अच्छा है और बल्लेबाज यहाँ हावी होते हैं। बहरहाल वनडे प्रारूप में गेंदबाज के पास वापसी करने का समय होता है, मगर हाँ आपको गेम में टॉप पर पहुंचने के लिए शुरुआती विकेट्स की जरूरत होगी, तभी आप विरोधी टीम पर दबाव बना पाएंगे। उन्होंने कहा कि न्यूजीलैंड के खिलाफ 2019 वर्ल्ड कप का सेमीफाइनल चार साल पहले हुआ था। हमने इसके बाद कई द्विपक्षीय सीरीज खेली, हम भारत की स्थितियों को जानते हैं और वो भी हमारी तैयारी अच्छी है और हम पूरे टूर्नामेंट में अच्छा खेलने में कामयाब रहे। हमें उम्मीद है कि इसी तरह की लय अगले मैच में भी जारी रखेंगे।
जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी सोमवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी Patna में आज पेट्रोल एक सौ आठ दशमलव एक दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव आठ छह रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ आठ रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव सात शून्य रुपए प्रति लीटर है। पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव नौ छह रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव छह तीन रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन सात रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव शून्य सात रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो दो रुपए और डीजल कीमत चौरानवे दशमलव नौ पाँच रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव छह दो रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव दो छह रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। अब बढ़ते हैं आज के पांच सवाल की ओर। हमारा पहला सवाल है, आज सोमवार का हाजीपुर का AQI कितना दर्ज किया गया है? ऑप्शन ए 218, ऑप्शन बी 340, ऑप्शन सी 344, ऑप्शन डी 332। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए 218। अगला सवाल, दीपावली स्पेशल एपिसोड में नवादा के सुजीत ने केबीसी में कितने रुपए जीते? ऑप्शन ए छह लाख चालीस हजार, ऑप्शन बी पांच लाख पचास हजार, ऑप्शन सी आठ लाख बीस हजार, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए छह लाख चालीस हजार। अगला सवाल, बौद्ध धर्मगुरु दलाई लामा का बोधगया आगमन कब होने वाला है? ऑप्शन ए 20 दिसंबर 2023, ऑप्शन बी 23 दिसंबर 2023, ऑप्शन सी 15 दिसंबर 2023, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी 15 दिसंबर 2023। अगला सवाल, Bihar शिक्षक भर्ती चरण दो की परीक्षा कब हो सकती है? ऑप्शन ए 10 से 13 दिसंबर तक, ऑप्शन बी 7 से 10 दिसंबर तक, ऑप्शन सी 15 से 19 दिसंबर तक, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी 7 से 10 दिसंबर तक। अगला सवाल, भारत और न्यूजीलैंड के बीच विश्व कप 2023 का सेमीफाइनल मुकाबला कब खेला जाना है? ऑप्शन ए 20 नवंबर 2023, ऑप्शन बी 17 नवंबर 2023, ऑप्शन सी 19 नवंबर 2023, ऑप्शन डी 15 नवंबर 2023। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी 15 नवंबर 2023। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है उमेश ऋषिदेव, मोहम्मद फहीम, रंजीत मिश्रा, दिव्या यदुवंशी, मदन कुमार मोहित, राम सेवक यादव, मुटुर रंगीला, दिलीप मंडल मंसारा, अनवर करीम खान, बाबूलाल मरांडी, नौसद अंसारी, ऋषिकेश शाह, मोहम्मद सकीर हुसैन, सिकंदर पंडित, मोहम्मद अफजल मंसूरी। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार Bihar में शराबबंदी को और सख्ती से लागू करने के लिए सरकार की ओर से और क्या-क्या कदम उठाए जाने चाहिए? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।